हेलो नमस्कार जी, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज आपको मैं दिखाती हूँ मेरे गुड़हल के पौधे पे ना बहुत सारे मिलीबग आ गए हैं। मैं कल फूल तोड़ रही थी तब मैंने चेक किया कि इस पर बहुत सारे मिलीबग आ गए हैं और अगर मैंने इनका अभी इलाज नहीं किया ना तो ये पूरे पौधे को बर्बाद कर देंगे। और बहुत अच्छा हो रहा है ये गुड़हल का पेड़। पहले तो मैं इसको थोड़ा सा खड़ा करके सीधा करके बांधूंगी क्योंकि इसकी ब्रांच काफ़ी लंबी लंबी हो गई है और वो नीचे गिर रही हैं। तो और आपको दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा मिलीबग हो रहे हैं और इस पर दवाई भी लगाऊंगी, वो दवाई भी मैं आपको दिखाती हूँ। देखो ये मिलीबग है, मिलीबग देख सकते हैं आप इस तरह पौधों को, और ख़ास तौर पे गुड़हल के पौधे को ये बिल्कुल बर्बाद कर देते हैं। और इसका मुख्य कारण होती है चींटियाँ। मतलब अगर आप इसको हटा भी देते हैं ना तो चींटियाँ पौधे पे फूल पे आती हैं तो उसके साथ इसके अंडे फिर आ जाते हैं और ये बड़ा बड़ा हो जाता है। और मैंने कल ही चेक किया कि मेरे इसमें पौधे पे आ गया ये। तो अब देखो मैं आपको दिखाती हूँ इसके और अंडे। देखो यहाँ पे देखो, ये बिल्कुल छोटे छोटे से दिख रहे होंगे आपको, ये वाले, ये, ये दिखाती हूँ, ये वाले, ये देखो इस, इस वाले पत्ती पे कितने छोटे छोटे से हैं और ये बहुत जल्दी बड़े हो जाएंगे और पूरे पौधे को नष्ट कर देंगे। इसके लिए बताते तो बहुत सारे उपाय हैं कि मिर्ची का पानी डाल दो, शैम्पू का पानी डाल दो, लेकिन उससे इसके लिए हमें ना केमिकल वाली ही दवाई लगानी पड़ती है, उन्हीं से ही जल्दी जाते हैं। जो खेतों वगैरह में लगाते हैं कीड़े के लिए तो वही दवाई लगाएंगे तभी ये ख़त्म होते हैं। और जो केमिकल वाली दवाई होती है दवाई की दुकान पे मिल जाती है। अभी मैं दिखाऊंगी आपको कि मैं कौन सी लगाती हूँ, तो वही लगाने से तो उसे लगाने से तो ये एक बार में ही नष्ट हो जाते हैं। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ ला के कि मैं कौन सी दवाई लगाती हूँ। तो वो ये जो भी fertilizer है मेरे पौधों में लगाने के या दवाई है वो सब यहीं मैंने ऊपर वाले इसमें स्टोर में रख रखी है। ये देखो मैं ले आई हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ ये वाली दवाई। मेरे पास ये नायक की है, पेस्टिसाइड है होता है ये, पेस्टिसाइड के नाम से मिल जाएगी आपको, इंसेक्ट के नाम से भी मिल जाएगी। तो आप इसे कह दें कीड़े मारने की सिंपल दवाई की दुकान पे कह दें, जहाँ खेत की दवाई मिलती है वहाँ पे आपको ये मिलेगी। तो ये मेरी सौ रुपये की शीशी आई थी एक, और इसको मेरे पास काफ़ी दिन हो गए क्योंकि ये मेरे एक पौधे में दीमक लग गई थी तो मैं उसके लिए लेके आई थी। तो इसको लगाने का तरीका ये होता है, मेरे पास ये दो लीटर की एक बोतल है, स्प्रे बोतल है मेरे पास। अगर आपके पास स्प्रे बोतल नहीं है तो आप इसमें जो कोलिन की बोतल होती है ना उसमें भी डाल के मिक्स करके पानी के हिसाब से एक लीटर में एक ढक्कन डालते हैं। तो मेरे पास ये दो लीटर की बोतल है तो इसमें मैं ये दो ढक्कन पानी इसके डाल लूँगी दवाई के। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें डाल के थोड़ा सा खाली कर लिया मैंने, पूरी भर गई थी बोतल। तो ये एक ढक्कन डाल लेती हूँ मैं इसमें और एक ढक्कन और डाल लेती हूँ।
तो इस तरह आप दो ढक्कन डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लें। और मिक्स होने के बाद इसका कलर ऐसा हो जाता है जैसे दूध होता है ना, बिल्कुल सफ़ेद। देख सकते हैं आप बोतल में अंदर हल्का सा दिखाई दे रहा है। देखो मैं थोड़ा सा आपको बिखेर के भी दिखाती हूँ। और सावधानी पूर्वक लगाएं आप। और इस दवाई को बच्चों की पहुंच से दूर रखें, कहीं छिपा के रखें जहाँ छोटे बच्चे ना पहुंच पाएँ। अब इसे हम इसमें थोड़ा सा प्रेशर बना लेंगे, क्योंकि प्रेशर से लगाएंगे दवाई पौधे पे तो ज़्यादा अच्छा असर होगा और वो मिलीबग हट जाएंगे तुरंत ही। अभी मैं आपको लगा के भी दिखाऊंगी कि कितनी तेज़ी से हट जाते हैं। तो अब लगा लेते हैं। चलिए पहले मैं ये डंडा इसमें लगा देती हूँ, क्योंकि ये ब्रांच ना इसके नीचे गिरी हुई है, बहुत लंबा हो गया ये पेड़, तो ब्रांच फैल रही है तो नीचे को झुक गई हैं। तो इसे मैं ठोक के इसमें वो रस्सी से इसको बांध दूंगी अच्छे से, तो इससे फिर मुझे दवाई लगाना आसान हो जाएगा, ब्रांच सारी ऊपर आ जाएंगी। और ये जो मिलीबग होता है ना, बिल्कुल टॉप पे लगता है, मतलब जहाँ ब्रांच का न्यू शूट निकलती है ना वहाँ पे ये लगता है, क्योंकि वहाँ सॉफ्ट पत्तियाँ होती है और पत्तियों के नीचे भी ये लग जाता है। तो इसलिए मैं इसे पहले बांध रही हूँ ताकि मुझे सारी ब्रांच दिख जाए कि कहाँ कहाँ है ये। और जहाँ जहाँ है वहाँ तो मैं पहले इसको हाथ से, मतलब बिल्कुल डायरेक्ट पानी से हटाऊंगी और उसके बाद मैं इसे पूरे पौधे पे बहुत अच्छे से स्प्रे करूंगी। और ये जो बहुत सारे उपाय बताते हैं कि शैम्पू मिक्स करके वो छिड़क दो, मिर्ची का पानी छिड़क दो, तो उससे ये नहीं हटते हैं। तो ये द, मैं तो दवाई ही लगाती हूँ हमेशा, क्योंकि मैंने शैम्पू एक बार लगा के देखा था, उससे ये नहीं हटे। और शैम्पू अगर आप लगा रहे हैं तो आपको तीन चार बार लगाना पड़ता है। अब देखो ये दिख रहा है आपको लगा हुआ मिलीबग इसमें। अभी मैं इसको देखो ये लगाया, ये तुरंत ही इसके प्रेशर से हट गया है। और जो ये हटके गिरे हैं उन पे ये दवाई वाला पानी लगा है तो वो तुरंत ही मर जाएंगे। और जो देखो टॉप पे ही मिलेगा आपको, ये सारी जो भी इसकी ब्रांच है उनके टॉप पे आपको ये मिलेगा। इसीलिए मैंने पहले इसको बांध लिया है ताकि कोई भी सूट छूटे ना और मैं अच्छे से इसको कवर कर पाऊँ ताकि मेरा पौधा बच जाए। और आप सोच रहे होंगे कि भाई <laughs> ये निर्दयी हैं, जीवों को मार रही हैं। देखो अगर मैं इन्हें नहीं मारूंगी तो ये पौधे को मार देंगे। तो ये तो कहते नहीं कि राक्षस अगर हमारा घर तबाह करें तो कौन राक्षसों से प्यार करेगा, तो इनको तो हटाना ही पड़ेगा, मजबूरी है, क्या कर सकते हैं अगर पौधे को बचाना है तो। अब जब हम इनकी इतनी केयर कर दे करते हैं तो ऐसे ही तो छोड़ नहीं सकते ना मरने के लिए। देखो इस पे कितना लगा हुआ था, देखो ये ये आप प्रेशर से पानी लगाएंगे इस पे दवाई वाला तो तुरंत ही ये हट जाते हैं।
और गुड़हल के पौधे पर ये मोस्टली देखने को आपको मिलेंगे। और देखो पत्तियों के बैक साइड में ये लगते हैं ताकि कम दिखाई दें और अच्छे से पनप पाए, डायरेक्ट धूप में ना रहे, इसलिए पत्तियों के पीछे की साइड ये अपना घर बनाते हैं। और पौधे को पूरा इस तरह कर देते हैं जैसे रुई लपेट देते हैं ना किसी चीज़ पे, या वाइट चीज़ कुछ फंगस सी, इस तरह लग जाते हैं, दिखाई भी नहीं देते चलते हुए, या बस चिपके हुए दिखाई देते हैं। और अगर आप हाथ से हटाने की कोशिश करेंगे तो बिल्कुल नहीं हटते। और देखो ये जो छोटे छोटे से अंडे थे, इन्हें भी मैं अच्छे से हाथ से हटा दूँ, क्योंकि अभी ये प्रेशर से नहीं हट रहे थे, क्योंकि बहुत ही छोटे हैं। देखो मैंने सारे में बहुत ही अच्छे से जहाँ जहाँ मुझे दिखे ना सब ढूंढ ढूंढ के बहुत अच्छे से दवाई लगाई है इस पौधे में। और अगर आपके यहाँ भी आपको लगता है कि हो रहे हैं किसी भी पौधे पे, तो आप ज़रूर ये वाली मतलब दवाई अप्लाई करें इन पे। और इसके आसपास वाले पौधों को भी आप चेक कर लें, हो सकता है चींटियों ने इस पे से अंडे ले जाके बाकी पौधों पे भी छोड़ दिए हों। गुड़हल के पौधे पे और जो चंपा का पौधा होता है उस पे ये खास तौर पे लग ही जाते हैं, मतलब उनमें तो महीने दो महीने में आपको दवाई लगानी ही पड़ती है, नहीं तो ये आ ही जाते हैं। पता नहीं इनमें ऐसा क्या होता है इन पौधों में, इन पे ही अटैक करते हैं मिलीबग सबसे पहले। और अगर आपने देख रेख नहीं करी तो आपका बागीचा समझ लो खराब हो चुका है। और ये तो मुझे जल्दी पता लग गया, कल मैं फूल लेने आई थी तो मैंने देख लिया, तो इसलिए जल्दी ही केयर हो गई है। तो मैं मतलब एक एक ब्रांच मैंने चेक कर लिया, चारों तरफ बहुत अच्छे से स्प्रे कर दिया है। और इसी के पास ये मेरा एक पौधा है, पहले इसकी पत्तियां लिकड़ी थी ना ये तीनों, तो ये पता नहीं फंगस की वजह से किसकी वजह कीड़ा था कोई, पीली पड़ गई है। अब फिर नी तीन नई पत्तियां निकल रही हैं, तो मैंने इस पर अभी से दवाई लगा दी है, और जब ये पीली हुई थी तब भी लगा दी थी। और ये गुड़हल का इधर भी एक पेड़ है, इस पर भी मैं हल्का हल्का सा स्प्रे कर रही हूँ, वैसे इस पर है नहीं। और ये चंपा के पौधों पर भी मेरे पास तीन पौधे हैं चंपा के, इन पर भी मैं स्प्रे कर देती हूँ हल्का हल्का, ताकि कहीं एक आध अंडा हो तो वो ख़त्म हो जाएगा। और इधर जो बड़े वाला चंपा का पौधा है उस पर भी मैं स्प्रे कर दूँगी, इस वाले पे भी, तो हल्का फुल्का सा इस पर भी स्प्रे कर देती हूँ, ताकि अगर चींटियाँ थोड़ा बहुत इस पर लेगी हों तो वो ख़त्म हो जाए। तो जी यही दवाई थी। तो अगर आपके बागीचे में भी मिलीबग का अटैक हुआ है तो आप इसे यूज कर सकते हैं। और इसे लगाने के बाद आपको साबुन से बहुत अच्छी तरह हाथ धोने हैं, दो बार कम से कम, नहीं तो आप ग्लव्स लगा के पहन के तब इसको लगाएं। और बच्चों से बिल्कुल दूर रखें। अगर आपको एलर्जी है तो मास्क भी लगाएं और हाथों में दस्ताने भी पहने तब आप इसे लगाएं। मेरी तो बहुत गंदी आदत है, मुझे दस्ताने वस्ताने अच्छे नहीं लगते, तो इसलिए मैं तो पहनती नहीं, लेकिन मैंने लगाने के तुरंत बाद साबुन से बिल्कुल अच्छे से हाथ धो लिए हैं दो बार।
और सूखे कपड़े से पोंछ लिए हैं। अब बाकी काम मैं करूँगी। पहले मैंने सबसे पहले हाथ ही धोए हैं। और अब किसी ने मुझसे तुलसी मैया मांगी थी तो मैं तुलसी मैया लेने आई हूँ ऊपर। देखो बागीचे में कितनी तुलसी मैया जम रही हैं। जो मदर प्लांट है उससे ही बीज झड़ झड़ के बहुत सारी जम गई हैं, हर गमले में हैं। तो कोई मांग रहा था तो मैं उनके लिए लेने आई हूँ ऊपर। देखो हर गमले में मैं आपको दिखा सकती हूँ कितनी ज़्यादा हो रही हैं। देखो इसमें दो बड़ी हो रही हैं, इधर साइड में देख लो छोटी छोटी कितनी ज़्यादा जम रही हैं। देखो ये नीचे से तो जो बड़ी बड़ी हो रही हैं मतलब देने लायक कि भाई उतार के उन्हें वो लगा सकते हैं, तो मैं अब लेने आई हूँ। और मैं प्लास्टिक के दो गिलास लेके आई हूँ, तो इसमें मैं रख दूँगी ताकि वो अब लगाएं या कल लगाएं, जैसे उनकी इच्छा होगी तब लगा लेंगे। उन्होंने दो तीन बार कह लिया मुझसे कि आपके यहाँ तुलसी है तो दे दो, तो मैं लेने आई थी, मगर चलो दे देती हूँ। तो मैं उनके लिए ही ये निकाल रही हूँ। और ये जो थोड़ी सी मट्टी लेके इसकी जड़ दिखाई दे रही थी मुझे इस वाले पौधे की, तो इसमें तीन छोटे छोटे पौधे और थे, वो भी मैंने इसमें रख दिए हैं। और ये चार का पूरा एक मैंने गमला सा बना दिया है पूरा, इसे मैं गिलास में रख के उन्हें दे दूँगी, तो अब वो लगा लेंगे। और एक सिंगल पौधा, तो पांच पौधे हो गए हैं ये, तो मैं उन्हें दे दूँगी जिसे चाहिए। तो देखो वो लेने आ गई हैं तुलसी, अब मैं उन्हें दे देती हूँ। अब मैं अभी लेके ही आई थी बस ऊपर से इन्हें देने के लिए। अब वो गुड़िया मका अंदर आ जा तब ले ले। तो बस अब इन्हें तुलसी देने के बाद, और जो मैंने दूसरे गिलास में लगाई है उन्हें मैं खुद ही पकड़ा के आऊँगी। उन्होंने भी मांगी थी, वो भी कई दिन से कह रही थी, तो उन्हें मैं खुद ही पकड़ा दूँगी।
तो जी कैसी लगी आपको ये वीडियो? अरे मेरी ये जो जानकारी जो मैंने आपको दी है, मैं अपने पौधों पर यही दवा अप्लाई करती हूँ और मिलीबग कल तक बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। कल शाम के समय मैं इसको बिल्कुल साफ पानी से एक बार और धो दूंगी कि जो इसके मरे हुए अंडे इस पर रह गए होंगे वो सब धुल जाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब के पास ही एक बेल होती है, उसको भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलिए, चलिए मिलते हैं फिर, नमस्ते।